Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पनीर लबाबदार की सब्जी की रेसिपी, जो कि हम बनाएंगे ढाबा स्टाइल। ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे एक पैन। इसके अंदर हम डालेंगे 1 टेबलस्पून ऑयल। यहाँ ले रही हूँ मैं 1/4 टीस्पून शाहजीरा। यहाँ ले रही हूँ मैं 4 लौंग, 3 इलायची। अब हम इसके अंदर डालेंगे ½ टेबलस्पून चॉप गार्लिक। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ टमाटर के रफली चॉप किए हुए पीसेस। यहाँ मैंने 4 बड़े टमाटर लिए हैं। यहाँ मैं ले रही हूँ 10 से 15 काजू के पीसेस। ये है खरबूजे की गिरी, ये ले रही हूँ मैं 1 टेबलस्पून। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर कर इसके ऊपर लीड लगाकर इसे फ्राई होने देंगे। यहाँ हो चुके 5 से 7 मिनट। आप देख सकते हैं अच्छे से हमारे जो टमाटर है मशी हो गए हैं। अब हम इसे ठंडा होने रख देंगे। यहाँ मैंने इसे ठंडा कर कर मिक्सर में पीस लिया है। हमें इसका फाइन पेस्ट बनाना है। यहाँ ले रही हूँ मैं एक पैन के अंदर 4 टेबलस्पून ऑयल। इसके अंदर हम डालेंगे 3 से 4 बे लीव्स। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। ये 2 बड़े साइज़ के प्याज हैं, क्योंकि हमने टमाटर 4 बड़े साइज़ के लिए थे तो हमें उससे आधा प्याज लेना है। अब हम इसे अच्छे से तेल के अंदर फ्राई कर लेंगे। हल्का सा इसे गोल्डन कलर आ जाए, बस इस तरह से। हमें ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं लाना है। ये थोड़े से ट्रांसफ़र हो जाए तो बस हम इसके अंदर डालेंगे हमारे मसाले। यहाँ मैं डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1/4 टेबलस्पून हल्दी पाउडर, ½ टेबलस्पून धनिया पाउडर, ½ टेबलस्पून गरम मसाला। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। हम इसे अब एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब तक हमारे प्याज के अंदर से तेल सेपरेट ना हो जाए हम इसे चलाते रहेंगे। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ½ टेबलस्पून जिंजर पेस्ट और हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे जो हमने टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पकने देंगे 5 से 6 मिनट तक। अब हम इसे लीड लगाकर रख देंगे। अब 5 से 6 मिनट हो चुके हैं और हमारी ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है और इसके अंदर से ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। अब हम इसके अंदर डालेंगे क्रीम। यहाँ मैं फ्रेश क्रीम ले रही हूँ। आप चाहे तो जो घर की मलाई होती है उसे हल्का सा फेंट कर डाल सकते हो।
इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे ग्रेटेड पनीर। क्योंकि हम पनीर लबाबदार बना रहे हैं तो इसके अंदर हम पीसेस वाला पनीर भी डालेंगे और ग्रेट किया हुआ पनीर भी डालेंगे। बस अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसमें पनीर डाल रहे हैं। यहाँ मैंने इस तरह से ट्रायंगल शेप में पनीर काट लिया है। अब हम सारे पनीर के पीसेस इसके अंदर डालकर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ कसूरी मेथी, जिसे मैंने हाथों में लेकर हल्का सा क्रश कर लिया है। यहाँ मैं 1 टेबलस्पून कसूरी मेथी डाल रही हूँ और हम अब सब्जी को 5 से 6 मिनट के लिए कुक होने देंगे। अब थोड़ा सा सब्जी में ऑयल सेपरेट होने लगेगा तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ये देखिए अब रेडी है हमारी सब्जी। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक सर्विंग बाउल के अंदर और थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे ऑनियन स्लाइस के साथ। तो अब की बार आपको जब भी कोई ग्रेवी की सब्जी बनाने का मन करे तो वही रेगुलर वाली सब्जी मत बनाइए, आप इस बार बनाकर देखिए पनीर लबाबदार की सब्जी। तो आपको अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और हमें कमेंट्स कर कर बताना आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। Thank you so much.